Welcome my YouTube channel JRK tech info में स्वागत है। और आज हम आपको बताते हैं कि ब्रदर की कार्टेज है उसको कैसे रिफ़िल करना है। ब्रदर की ये कार्टेज जो आप देख रहे हैं ये ब्रदर की कार्टेज है दोस्तों। और इसको हम सबसे पहले ये साइड से ओपन करेंगे। ये ब्रदर की कार्ट TN2365 cartridge है और इस साइड से हम इसको ओपन करेंगे। सबसे पहले हम ये सारे स्क्रू जो दिए गए हैं, ये दो स्क्रू यहाँ से हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद इसका हमें कैप निकालना पड़ेगा। ये दूसरा भी स्क्रू खोलेंगे और ये वाला जो ऊपर वाला ब्लैक कवर दिखा रहा है ये हम निकाल लेंगे बाहर की तरफ। ये स्प्रिंग जो है वो स्प्रिंग्स, ये सारे गियर इसके हमें निकालना पड़ेंगे क्योंकि इसके नीचे ही दोस्तों इसका इंक रिफिल करने का सिस्टम होता है। ये भी एक गियर सिस्टम है, लेकिन इस गियर के नीचे हमें इसमें से इंक भरना पड़ता है। इसको बड़ी सावधानी पूर्वक निकालना, क्योंकि ये एक गियर का रनिंग स्टेटस भी होता है, इस पर एक गियर घूमता है। तो दोस्तों इसको थोड़ा सा सावधानी से निकालें। ये निकाल दिया है मैंने। तो दोस्तों इसको थोड़ा सा साफ़ और क्लीन करेंगे हम। इसमें जो भी वेस्टेज इंक पड़ी होगी वो भी हम निकाल सकते हैं। और दोस्तों इसमें मैं प्रिंट स्टार का ultra dry laser toner powder use कर रहा हूँ। ये प्रिंट स्टार का पाउडर है दोस्तों, आप भी इसको यूज़ कर सकते हो, ऑनलाइन परचेज भी कर सकते हो। ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा। इसमें कैप लगा के मैं इस कार्टेज को रिफ़िल कर दूँगा। दोस्तों बहुत सरल शब्दों में आपको मैं बताने जा रहा हूँ, कुछ नहीं करना, सिर्फ इसको रिफ़िल करना है। और जैसे हमने इसको ओपन किया था वैसे ही दोस्तों इसको क्लोज़ करना है, यानी कि पैक करना है। यहाँ से मैं ये पूरा इंक इसमें डाल दूँगा। दोस्तों ये वीडियो अगर मेरा आपको अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना मेरे चैनल्स को, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करना और मेरे वीडियो पे आप कमेंट करना। कोई चीज़ समझ में नहीं आती, कोई प्रॉब्लम आती है तो मैं आपको सारी चीज़ों का सॉल्यूशन दूंगा। ओके दोस्तों, तो देखा आपने कि ये यहाँ से किस तरह से अपन इसका कार्टेज रिफिलिंग करते हैं। बस इसकी रिफ़िल होने के बाद ये पूरा गियर सिस्टम जो दिया था ये मैंने पहले निकाला था, तो ये इसको हमें दबा देना है, बड़ी तरीके से अच्छे से दबा देंगे। लग गया। इसके बाद फिर हम इसका गियर यहाँ पे एक सेट कर देंगे।
फिर दूसरा गियर भी लगा देंगे हम। पहले बड़ा वाला नीचे लगेगा, फिर ऊपर से ये इस तरह से लगेंगे दोनों गियर, आप देख लीजिए। तो ये वाला गियर लगा देंगे। इसके ऊपर से एक दोस्तों इसमें कट होता है, ये गियर होता है, ये इसको टोनर रीसेट भी करते हैं अपन यहाँ से। कभी किसी की प्रिंटर में अगर टोनर रीसेट करने की प्रॉब्लम आती है तो इसको सिर्फ उल्टा करके हमें रखना है, जिस पोजीशन में था उसका उल्टा सेम रखना है। और इसके ऊपर से हमें दोस्तों एक स्प्रिंग भी यूज़ करनी है, एक स्प्रिंग लगानी है। अब इसका कैप लगा देना है और वापस से हमें इसके दोनों स्क्रू कस देंगे। तो दोस्तों ये मेरी कार्ट्रिज रिफ़िल हो गई है और बस ऐसे ही आपको रिफ़िल करना है। और दोस्तों इसमें कुछ ज़्यादा कोई मेहनत का काम नहीं है, बहुत इजी और सरल स्टेप मैंने आपको बताया कि कैसे आपको रिफ़िलिंग करनी है। बस थोड़ा सा गियर सिस्टम का आपको ध्यान देना पड़ेगा और आप गियर सिस्टम को निकाल कर बढ़िया आसानी से इस कार्ट्रिज को रिफ़िल कर सकते हैं। और स्क्रू प्रॉपर कस देंगे दोस्तों। ये ब्रदर की 2520D 2321 printers, brother के 2-3 जो मॉडल्स होते हैं उसमें एक सारी TN 2365 सारे में सभी में एक ही प्रिंट में ये कार्ट्रिज यूज़ होती है। ड्रम यूनिट होती है, इस ड्रम यूनिट में हम इस तरह से इसको लॉक कर देंगे और ये पूरी कार्ट्रिज हमारी तैयार है। TN 2365 इसका पूरा कार्ट्रिज सिस्टम है ये। तो दोस्तों मेरा वीडियो कैसा लगा, मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।